हेलो बच्चों गुल मॉनिंग कैसे हैं आप सब स्वागत आपका फिट से आपके अपने यूटूब चैनल पर और आज हम स्टार्ट करेंगे रियल नंबर की MCQ सीरीज का पार्ट नंबर टू फिस्ट पार्ट में मैंने आपको कुछ बेसिक्स बताये थे रियल नंबर के को ऐसे कैसे कोश्चन आते हैं वो हमने सोल करना सिखे आज हम जितने भी रियल नंबर के उपर बाकी कोश्चन बनते हैं वो सारे के सारे कवर करेंगे ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं question से इसमें क्या कहता है if p and q are two conjugative natural numbers then the hf of p and q is मैं पहले आपको concept बताता हूँ कि क्या होता है conjugative numbers क्या होते है conjugative numbers के बारे में पहले हम पढ़ते हैं conjugative numbers conjugative का मतलब हिंदी में होता है लगातार लगातार और हिंदी विडियो वाले students के लिए इसका मतलब होता है कर्मागत जो हिंदी में लिखाएगा आपका वो कर्मागत word लिखाएगा कर्मागत संख्या है conjugative का मतलब होता है जैसे हम बात करें conjugative natural numbers की तो वो कौन से होंगे 1,2,3,4,5,6 conjugative का मतलब यह होता है कि इन दोनों के बीच में कोई natural number नहीं आना चाहिए 2 और 3 के बीच में कोई natural number नहीं आना चाहिए तो यह क्या होते हैं हमारे conjugative natural numbers होते हैं अब अगर हम बात करें मानलो आपके paper में आजे conjugative even numbers की बात करें conjugative even numbers कौन कौन से होंगे इन दो numbers के बीच में कोई even number नहीं आना चाहिए, number तो आ सकता है 3, but it is not even, ठीक है, वो odd है, even नहीं आना चाहिए, इसी तरह से अब आप समझ गयोगे, अगर conjugative odd numbers की हम बात करें, conjugative odd numbers की, तो वो कौन से होंगे आपके, 1, 3, 5, 7, 9, ये हमारे क्या होते हैं, conjugative odd numbers होते हैं, अब आप से question में क्या पुछा गया है, कि P और Q कोई दो conjugative natural number है, तो उनका h shift कितना होगा, आप देखो, कोई भी example ले लो आप, conjugative natural number का आपका जो मन करें न वो example ले लो, मालनों मैंने 1 को क्या माल दिया, 2, 1 को क्या माल दिया, 3, अब आप मेरे को बता दो, इनका h shift कितना होगा, 2 और 3 का, 2 और 3 में कोई भी factor common नहीं है, 1 के अलावा, तो इनका h shift कितना है हमेशा, 1, आप सोचोगे कि 2 और 3 के अलावा कोई और हम example ले ले लेते हैं, कोई भी 2 consecutive number ले लो, आप example, 99 और 100 ले लो, इनमें भी कोई भी number क्या होगा, आपका common नहीं होगा factor, अंसर कितना हैगा, h shift 1, h shift 4, आप कोई भी बड़ा number ले लो, 1000 ले लो, और 1001 ले लो, ठीक है, इनका भी h shift कितना होगा, 1, तो मैं आपको यहीं बताना चाहरा हूँ, कोई भी 2 consecutive number लोगे न, उसमें कभी भी common factor होता ही नहीं है, चैब कितना भी छोटा, और कितना भी बड़ा पेर ले लो, h shift हमेशा उनका कितना होगा, 1 होगा, ठीक है, तो आप यह बात ध्यान रखना, कि h shift of, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, result, h shift of two consecutive natural numbers, अगर दो consecutive natural numbers आ जाए, उनका हमेशा h shift कितना होता है, 1 होता है, ठीक है, यह बात है, h shift होता है, अच्छा, अब h shift कि साथ-साथ मैं आपको lc m भी बता देता हूँ, इनका lc m कितना होगा, lc m of two consecutive natural numbers, क्योंकि examiner का थोड़े पता है, कि वो हमार से h shift पुछे गया, lc m, तो जब h shift का concept है, तो साथ-साथ मैं आपको lc m का भी सीखना चाहिए, देखो आप कोई भी example ले लो, मालनों मैं कहता हूँ, आपसे lc m बताओ, मेरे को 2 और 3 का, अगर आपको पता है, कि दोनों के अंदर कोई common factor है ही नहीं, तो उनका जो lc m होगा, वो कितना होगा, इन दोनों की multiply होगा, इन दोनों की क्या होगा, multiplication, आपसे पुछे, lc m बताओ, 99 का और 100 का, आपको सोचना नहीं है, आपको बस सिद्धा देखना है, कि ये दोनों consecutive natural number है, तो उनका lc m कितना होगा, 99 into 100, यान की 9900, इस तरीके से आप सोच लो, तो consecutive natural number है, मानलो a और b, उनका अगर आपको निकालना पड़ जे, क्या lc m, तो दोनों की क्या करते हैं, आप multiply करते हैं, यानि की answer कितना है, आपका a, b, तो ध्यान रखना है, hcf of two consecutive numbers is always one, and lc m of two consecutive natural numbers is always the product of these two numbers, तो ये बहुत important concept है, दोनों के दोनो, hcf का भी और lc m का भी, अब question देख लो, आप क्या पुछ है, p और q two consecutive natural number है, आप से hcf पुछ है, मैंने अभी बताया, two consecutive natural number का hcf कितना होता है, हमें साब का one होता है, अब देखो next question, इसमें ये कहता है, a rational number can be expressed as a terminating decimal, if the denominator has factor, मैंने आपको last lecture में बताया था, कि कोई भी rational number हो, उसकी decimal expansion, terminating होगी या नहीं होगी, ये किस बात पर depend करता है, आपका two और या क्या हो five हो, या ये दोनों हो, यानि कि two और five के अलावा कुछ भी नहीं होना चाहिए, तो वो क्या होगी, terminating होगी, तो इसका answer क्या आपका two और five, बस यही तो है, ये terminating कब होगी, तो आपको होगे, या तो two हो denominator में, या फिर कितना हो five हो, तभी ये terminating होग कितना होगा, आप जैसे ऐसा ऐसा question कभी भी आपको exam में मिलेना और कोई नया question भी है, तो मैं आपको सोचने का तरीका बचा लेता हूं कि कैसे सोचोगा आप उस question के बारे में, आपको ये कह रखा है कि P और Q, any two prime numbers, any two prime numbers का मतलब होता है, आपका जो मन करे वो prime number मान लो, ठी के equal है two के, और Q कोई prime number है, कितना है three के, ये दो prime number है, आप मेरे को यहीं से बता दो, इनका LCM कितना होगा, याने कि two और three का LCM, दोनो prime number है, इसका मतलब, दोनों के अंदर कोई भी factor common नहीं होगा, और मैंने अभी आपको बताया था last page पे, अगर दो number के बीच में, कोई factor common न ठीक है, तो आपका LCM आएगा, वो कितना हैगा, 11 into 17, याने की 187, ऐसे आप कोई भी prime number मानोगे न, आपका यहीं होने वाला है LCM, एक मानलो आपका prime number है 97, और एक आपका prime number है 101, इनका LCM कितना हैगा, 97 into 101, इस तरीके से ये concept होता है, कोई दो prime number है, उनका जो LCM होगा, वो उ P and Q, वो किस के equal होगा, P, Q के equal होगा, तो मैं आपको यहीं बताना चाहता हूँ, इन दोनों numbers की multiplication के equal होगा यह, अब यहाँ पे देखो क्या कहता है, which of the following is not an irrational number, मैंने आपको last lecture में भी बताया था, कि जहाँ पे भी आपको square root का symbol दिख जाए, आप यह मत कहना कि यह एक irrational number है ठीक है, ऐसा नहीं होता, आपको बताना है, कि इन में से कौन सा irrational number नहीं है, यह तो पका irrational है, क्योंकि यह rational है, यह irrational, दो rational number का मतलब एक आपको क्या दे रखाए, डिफरेंस दे रखाए, जिस में से एक rational है, एक क्या है, इर rational है, तो यह तो क्या है, आपका irrational है, ठीक है, और प्लस में रूट 9 और रूट 9 को तो मेरे को पता है मैं 3 लिख सकता हूं तो 5 प्लस 3 कितना हो गया 8 यह आपका रैशनल है means it is not irrational number आप शेपुछ है कौन सा इश रैशनल नहीं है तो D option आपका क्या होगा करेक्ट तो बहुत ध्यान से करने है ठीक है यह ना हो कि आपने पूरी साल मेहनत करी और फिर पेपर में एक सीली मिश्टेक के करना आपका मार्क्स कर जाए तो आपको अच्छे से को समझ रहे हैं और फिर आपको उसका अंसर टिक करना है यहां पर देखो क्या क्या कहता है यह बिल्कुल बेसिक प्रोपरेटि के वपर बेस्ट कोशन है दे एक एक नंबर दे रखा है एक इतना 38 तो आपको भी निकालना है तो मैंने क्या फोर्मला बताया आपको कि दो नंबर की प्रोड़क्ट वो किसके एकवल होती है उनके यह HCF और LCM की प्रोड़क्ट के एकवल होती है A की वैल्यू कितनी है बता दो 38 B की वैल्यू आपसे पुछी है HCF कितना है 19 LCM कितना है 152 तो यह 38 कहां चला जाएगा नीचे चला जाएगा 38 को आप नीचे भेजोगे तो यह कट जाएगा 19 टूजा और यह 76 पे कट जाएगा तो B की वैल्यू कितनी हागी 76 यानि की आपको दो नंबर का HCF भी दे रखा है LCM भी दे रखा है उन में से एक नंबर आपको दे रखा है आपको दूसरा नंबर निकालना है पेपर में थोड़ा इतना लिखोगे आप यह तो सब्जेक्टिव के लिखोगे यह सब्जेक्टिव में आएगा आपके तो आपको ऐसे करना पड़ेगा ठीक है यह है यहां देखो ऐसे ऐसे कुशन बहुत आते हैं आपकी टेक्स्ट बुक का कुशन है यह इसके अंदर कहता है यह जो नंबर है न यह कैसा है कंपोजिट है प्राइम है नीदर यह सब्सक्राइब जाता है यह जिसके दो से ज्यादा फ्रो से इस तरह से तो वन जो बच या ना वन यह क्या होता है ना तो शन्डियर इन्टू 15 और पूरे के साथ में प्लस कितना है 15 है आप ये बताओ मिलको ये पूरा एक ही तो नंबर है क्योंकि हम इनकी सभी क्या कर सकते हैं कर सकते हैं ये पूरा एक नंबर बच जाएगा और एक नंबर ये बच जाएगा दोनों में से अगर मैं चाहूं तो 15 क्या ले सकता हूं common common का मतलब आप समझते हो क्या होता है कि बाहर मैं इस नंबर को 15 से multiply कर रहा हूं तो अंदर क्या करोगा इसमें से 15 common लोगे तो क्या बचेगा 7 x 11 x 13 बचेगा पलस 15 में से आपने 15 common ले लिया क्या बचेगा 1 common का मतलब क्या होता है आप 15 को 15 से क्या करोगे डिवाइड करोगे तो अब आप मेर को बताओ आपको multiply वगरा करने की जुरूरत नहीं है देखो ये जो answer आएगा आपका जो भी आए 1001 एक special number होता है जिसके multiply क्या होता है 7 x 11 x 13 आपको paper में आगे करने की जुरूरत नहीं है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये क्या हैगा 1001 पलस में 1 यानि 1002 अब आप मेर को बता दो जब ये 15 को ही आप 3 x 5 लिख सकते हो तो ये number prime कैसे हो सकता है ये पूरा number है ठीक है य 5 से भी divide होएगा 2 से भी divide होएगा तो prime number तो होई नहीं सकता है जिसके 2 से ज्यादा factor होगे वो number हमेशा क्या बनेगा आपका composite बनेगा ठीक है मैं इसका concept बता देता हूँ क्या होता है confused होने के आपको ज़रूरत नहीं है देखो ऐसे होता है ये माल लो आपको कितना भी क्यों होगा मैं कहता हूँ इसमें से 9 कॉमन ले लो ना क्योंकि 9 इसमें भी है और इसमें भी है यहां से क्या बच जाएगा इन सब की multiplication 3 into 4 into 5 into 6 into 7 into 8 और प्लस में क्या बच गया 1 आप ये बताओ 9 है अगर बाहर तो ये 3 into 3 लिख सकते हैं और ये भी तो एक पूरा number आएगा ये क्या आएगा एक पूरा number आएगा एक तो बताओ ये जितना भी number आएगा वो 3 से भी divide हो रहा है और इस खुद से भी divide हो रहा है तो जो number खुद के अलावा किसी और number से divide हो गया तो वो तो prime होई नहीं सकता प्राइम तो क्या होता है जो या तो खुद से divide होगा या फिर 1 से divide होगा इसके अलावा नहीं होगा ये जो number आएगा ये 9 into something आएगा ठीक है इसका मतलब जब हम इस number को 9 से divide करेंगे तो ये पूरा-पूरा divide हो जाएगा तो इसका मतलब ये prime तो नहीं है ये हमेशा ही क्या होता है composite तो आप ये तो दिमाग में रख लो बात कि ऐसा number कभी भी आएगा तो वो composite ही होगा ठीक है ये आपकी textbook के अंदर जो ना subjective question के अंदर भी पूछा जा सकता है अब ये देखो ये बहुत आसान question होता है 119 का square minus 111 का square इसमें से क्या होगा मैं आपको बस formula बता देता हूँ a square minus b square का formula आपने 9th class में पढ़ा होगा क्या होता है a plus b into a minus b ये भी वैसा ही तो है देखो 119 का square minus 111 का square आपको square खोलने की जूट नहीं है आप formula पूट करो एक बार इनको क्या कर दो दोनों को add कर दो और एक बार इन दोनों को क्या कर दो minus कर दो add करोगे तो कितना अगा बताओ 230 और ये minus करोगे तो कितना आएगा 8 अब आप मेरे को बता दो कि 230 into 8 क्या prime number हो सकता है क्या आपको prime तो ही नहीं क्योंकि ये number क्या 8 से divide नहीं होगा मैं 8 से इसका दोमाऑ ये हो जाएगा पूरा ये ओड़ प्राइम नंबर जो प्राइम नंबर ही नहीं है तो फिर और प्राइम नंबर का तो मतलब ही नहीं है ठीक है ओड़ composite number ये number बता दो मेरे को ode है क्या आप कहोगे जी बिल्कुल भी ode नहीं है क्योंकि ode वो होता है जो 2 से divide नहीं होता और ये number तो 2 से divide हो जाएगा तो ये भी option नहीं है क्योंकि इसके 2 से ज्यादा factor है क्योंकि देखो 230 कुना में 8 है मेरे को सिद्धा पता लग रहा एक 8 इसका factor है एक 230 इसका factor है और एक तो होता ही होता है सब numbers का factor तो यानि कि 2 से ज्यादा factor होगे और 2 से ज्यादा जिस भी number के factor होते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं composite number बोलते हैं ऐसे question करने से आपको कुछ नई बातों का पता लगेगा ताकि एक्जाम में पहली बार इस question को देखोगे आपको कुछ शोल नहीं करना पड़ेगा डिरेक्ट आप answer टिकर दोगे composite number ठीक है अब यह देखो क्या होता है इनका इस question में पूछा गया है the hcf of these three numbers 3 number का आपको hcf निकालने लेकिन ये number आपको क्या है बड़े दिखाई दे रहे हैं याणि कि आपको इतने बड़े दिखाई दे रहे हैं कि आप सञा आसानी से इन numbers के बारे में सोच नहीं पाओगी लेकिन फिर भी मैं आपको यह कहता हूँ देखो इनका hcf आपको ऐसे निकालना आना चाहिए 567 मैं एक और मैं थर बताऊँगा पहले मैं बेसिक तरीका बता रहा हूँ देखो जिस बच्चे को मैंने आपको बता रहा है बार बार मैं एक ही चीज बताता हूँ 25 तक के सुकेर आपको याद होने चाहिए और जिस बच्चे को 25 तक के सुकेर याद है उसको पता है 21 का सुकेर कितना होता है 441 होता है 441 अब अगर 441 का सुकेर है तो मतलब यह होता है 21 गुणा में 21 यानि कि यह 7 से क्या होगा आपका डिवाइड होगा तो यह 7 से डिवाइड होता है तो मैं एक बार हिंट ले ले ल हिंट लिया तो सैवन से क्या होगा यह डिवाइड क्यों वेरे को पताा लगया क्योंकि मेरे быть यह दिखते ही पता लगया कि यह तो इक किसका स्क्वेर होता है और सब् engagement से डिवाइड हो अब मेरे लिए कोश्चन होगा आसान अब मुझे दिखाई दे रहा है कि यह सारे नमबर यह कितना होगा 21 यह 27 और यह 33 अब फिर से 3 से डिवाइड हो रहे हैं यह 3 से डिवाइड करोगे यह 7 पे यह 9 पे और 11 पे अब कोई भी नमबर ऐसा नहीं है जो इन इननों को डिवाइड कर दे तो इसका मतलब एचिफ कितना होगे हमारा सेवन इंटू थ्री इंटू थ्री यानिकि 63 और यह इस कोशन का क्या है अंसर है तो यह इंपोर्टन्स होती है जो चीज मैं आपको बताता हूं बार बार कि आपको टेबल याद होने चीए 25 और 25 तक है अच्छे से वो तुरंट देखते ही बता देगा कि यह नंबर साथ से क्या होगा डिवाइड होगा ठीक है एक तो मैथर यह था सिंपल दूसरा मैं आपको बताता हूं एक मैथरेंस मैथर यह बहुत अच्छा मैथर है जो आपको बुक्स में नहीं मिलेगा डिफरेंस पारे में आपको मैं समझाता हूं क्या होता है देखो एक मानलो नंबर है मैंने कह दिया कि 12 एक नंबर मानलो है कितना 12 एक नंबर है इससे अगला मानलो 18 और एक नंबर है 24 मैं कहता हूं इन नंबर का अगर आपको HCF निकालना हो तो आप डिरेक्ट कैसे बता होगे देखो 12 और 8 में difference कितने का है 6 का 18 और इसमें भी difference कितने का है 6 का अगर ये दोनों difference same हो तो आपका जो hcf होगा वो कितना होगा 6 होगा आप direct answer बता देना कितना 6 लेकिन एक risk होता है इसके अंदर शिरफ अगर पहले वाला number ही 6 से divide ना हो तब hcf 6 कैसे हो जाएगा आप कहोगे hcf का मतलब तो यह होता है 6 इन तिनों को divide करेगा और ऐसा बड़े से बड़ा number है लेकिन तब क्या होगा जब 6 पहले वाले number कोई divide नहीं करेगा तब इनका hcf कितना होगा आपका 1 होगा जैसे मान लो मैं आपको example देता हूँ यहाँ पर 5 आजे यहाँ पर 5 और 6 कितना 11 और 11 और 6 कितना 17 अब बताओ इन दोनों का gap कितना है 6 इनका gap भी कितना है 6 तो क्या 6 इसका hcf हो जाएगा आप कहोगे 6 तो तिनों में से किसी number को divide नहीं करता hcf कैसे होगा तो फिर इनका hcf कितना होगा 1 तो बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है अगर यह gap सेम हो तो जितना भी gap आता है यह देख लो क्या सबसे पहला number उस gap से divide होता है क्या अगर होगा तो hcf वो gap हो जाएगा नहीं तो फिर hcf कितना होगा 1 अब इन questions के अंदर देखो जब भी आपको बड़े number दिखे और paper में hcf पुछा हो तो आप यह difference method को याद कर लेना 100% इसी के उपर based question पुछा जाएगा इन दोलों में कितना difference से बताओ difference का मेरा मतलब होता है बड़े number में से छोटा number क्या कर दो आप minus कर दो ठीक है बड़े में से छोटा minus करोगे देखो 567 अप और इसमें से यह minus करोगे तो आपका कितना आएगा यह यह आप cancel आजएगा 6 और यह कितना आएगा 2 और यह कितना आएगा 1 यानि कि 126 का आगया और इनमें भी gap कितने का है देख लो इनमें gap आपका आएगा 67 और यह आपका आएगा 7 693 में से 567 गटाओगी यह भी 126 का अब देखो gap तो 126 का है लेकिन क्या यह 126 इसको डिवाइड करता है क्या आपका होगे बिल्कुल नहीं करता क्योंकि 126 तो एक even number है और यह एक और नमबर है तो और नमबर को even number कैसे डिवाइड करेगा तो इसका मतलब इसका HCF हम सिधा नहीं बता सकते ठीक है यह भी जुरूर नहीं कि हमेशा even आएगा हो सकता है 126 का कोई factor आए 126 का कोई न कोई factor आए या फिर 1 होगा अब इससे आपको निकालना मुश्किर हो जाएगा कि 126 का कोई सा factor इन तिनों को डिवाइड करेगा तो इससे अच्छा method तो कोई साब का यह है ठीक है तो बस मेरे को एक ही बात आपको बतानी थी कि ऐसा difference method भी होता है लेकिन 10th class वाले बच्चे का जो average बच्चा होता है उसके लिए समझना थोड़ा high level का काम हो जाता है इसलिए आप basic method पे चलो आपका answer आजाएगा इसमें देखो क्या कहता है if n square minus 1 n square minus 1 एक कोई भी number हो सकता है मतलब आप n की value जैसे 1 put कर दो 2 put कर दो ये कुछ भी number आएगा निकल के और वो कहता है 8 से divide होगा वो number क्या आएगा 8 से divide होगा तो n क्या होगा आपसे पुछ है देखो मैं आपको इस question का मतलब बताता हूँ कि ये कहना क्या चाता है ये कहना चाता है कि n square minus 1 एक number है जो किस से divide होता है 8 से divide होता है तो बताओ मेरे को n की क्या value इसके अंदर आप put कर सकते हो ये कह रखा है पहला option की आप कोई भी integer put कर सकते हो मैं कहता हूँ ऐसा कहना गलत है मैं अगर integer की जगे n की जगे इसमें 2 put कर दूँ n को 2 put करोगे तो 2 का square minus 1 यान की 4 minus 1 ये तो 3 आ गया बताओ क्या 3 8 से divide होता है क्या आपको बिल्कुल नहीं होता which is not divisible by 8 तो यान की कोई भी integer तो आप put नहीं कर सकते क्योंकि मैंने put करके दिखा दिया option गलत हो गया ये तो फिर कहता है कोई भी natural number अब मेरे को बताओ ये मैंने natural number ही तो put किया था तो कहां है ये 3 तो नहीं होता ये ये भी answer गलत है अब कोई odd integer पुट करके देखो ये option तो वैसे गलत हो गया even integer मैंने ये even integer ही तो put किया है तो फिर ये भी option गलत हो गया 1 square minus 1 यानिकि 0 0 तो किसी भी number से divide हो जाएगा 0 को छोड़के which is divisible by 8 मतलब ये तो true हो गया लेकिन आपको होगे क्या odd number 1 ही होता है क्या कुछ और put करके दिखा हो हमारे को मैं n को आपको 3 put कर देता हूँ तो 3 का square minus 1 यानिकि 9 9 minus 1 8 8 भी बताओ 8C divided होता है फिर n को 5 put कर लो आप जो मन करें वो put कर लो n को 5 put करना n square minus 1 कितना आएगा बताओ 5 का square minus 1 यानिकि 25 minus 1 24 आएगा ये भी 8C divided होता है तो n को आप कोई भी odd integer put कर लो वो हमेशा n square minus 1 8C divided होगा तो इस question का answer आपका C option हो जाएगा यहाँ बे देखो यह बहुत अच्छा question है देखो क्या कहता है If the HCF of 65 and 117 is expressible in the form of this इसका मतलब यह होता है कि इन दोनों का जो HCF होगा वो इसके equal होगा आपको M की value बतानी है तो आप कहोगे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि इन दोनों नंबर का HCF होता कितना है बाकी बाते तो बाद किया है HCF जिसको table आती होगी वो बच्छा तुरंत पैचान जाएगा कि दोनों 13 की table में आते है 13 5 जा और 13 9 जा तो मुझे बता दो आप HCF कितना होगा 13 हो गया क्योंकि आगे तो कोई भी नंबर होता ही नहीं है HCF कितना आगा 13 इन दोनों का HCF मैंने निकाल दिया 13 अब question के according आपको कहते है जो यह HCF है वो इसके equal है यानि कि 65M-117 यह किसके equal है बताओ मेरको 13 के equal है क्योंकि HCF 13 आया तो यहां से क्या आप बताओ मेरको M की value नहीं निकाल सकते इस minus उदर इसको उदर ले जाओ कितना होगा प्लस यह आगया आपका 130 65M equal to 130 M कितना आगया 130 divided by 65 यह 2 पे कट जाएगा और M कितना आएगा 2 यही इस question का क्या है answer है तो बिल्कुल आसान question था आपको मतलब समझाना चाहिए कि इस question का meaning क्या है जो hcf होगा वो इसके equal रख देना M की value आईगी ठीक है यह देखो अब यह बहुत अच्छे question होते हैं इस तरह के if two positive integers a and b are written as a की value यह है और b की value यह है x और y कोई prime number है तो आपको a और b का hcf बताना है देखो हम जैसे मालो 12 और 18 के hcf की बात करते हैं prime factor इसे 12 के जो prime factor होते हैं वो क्या होते हैं 2 into 2 into 3 होते हैं और 18 के जो prime factor होते हैं वो क्या होते हैं 2 into 3 into 3 होते हैं यानि कि इसको हम लिख सकते हैं 2 की power 2 और 3 की power 1 इसको हम लिख सकते हैं 2 की power 1 और 3 की power 2 अच्छा जब H अपर निकालते हैं तो क्या होता है देखो 2 की पावर इसमें भी है इसमें भी है तोनों में से कौन सी लेते हैं जो कम होती है 2 की पावर यहाँ पे कितनी है 1 तो 2 की पावर 1 लेंगे 3 की पावर भी जो कम होती है कितनी है 1 3 की power 1 लेंगे तभी तो हम कहते हैं कि 12 और 18 का h shift कितना होता है 6 होता है ठीक है तो यही बात इसके अंदर है देखो A एक number है जिसके हमने prime factor बनाए तो ऐसे आए ठीक है यह x और y क्या है prime number है जैसे 2 हो सकता है 5 हो सकता है बी जो number है वो कितना है x y cube तो आप मुझे बता दो इनका h shift कितना होगा A और B का अभी हमने क्या बताया कि जो छोटी power होती है जैसे x यहां पे है x यहां पे है इसकी power 1 है इसकी power 3 है तो क्या लेंगे आप 1 power लेंगे ऐसे y y की यहां power 2 है यहां power 3 है तो hcf में कौन सी power ली जाती है छोटी power ठीक है आपका answer क्या आगया x y square इन दोनों number का hcf कितना होगा आपका x y square तो बहुत अच्छा question था इस तरह के questions भी exam में पुछे जा सकते हैं तो यह concept तो किसका था आपका hcf का लेकिन आप खुछ सोचा करो अगर hcf का question पुछा गया है तो हो सकता है lcm के बारे में भी पूछ ले ठीक है अगर इनी number का lcm पुछा जाता a कितना आपका x cube y square और b कितना आपका x y cube अगर आप से पूछ ले lcm बताओ a और b का तो मैंने क्या का बताया hcf में तो छोटी power देखते हैं और lcm में क्या देखते हैं बड़ी पावर ठीक है इसमें xकी पावर 3 इसमें x की पावर 1 तो कितना होगा यह बताओ x की पावर 3 आएगा यहाँ पर y की पावर किया गा ठीज आएगा तो hcf तो हो गया इसका x y square और lcm कितना हो गया आपका x cube y cube तो ये बात मेरी ध्यान रखना हमेशा hcf के अंदर छोटी power और lcm के अंदर क्या होता है बड़ी power होती है या फिर अगर मानलों आपको lcm नहीं भी निकालना आता बाइचांस तो हमारा एक formula तो हमेशा काम करेगा कौन सा दो नंबर की product वो किसके equal होता है बताना है मेरेको hcf into lcm होता है क्या दो नंबर की product यानिकी a into b a की value कितनी है यहां पे x cube into y square और b की value कितनी है x into y cube equal to hcf hcf तो निकालना आपको आता ही है छोटी power देते हैं into में क्या आजएगा lcm तो बताओ यहां से अगर मैं lcm निकालन में क्या है आपका x y square अब देखे लो कौन कौन सी ट्रम आप इसमें से cancel कर सकते हो x x कट क्या y square से y square क्या क्या बच गया x cube y cube और यही मैंने यहां पे निकाल के दिखाया यह यहां से आगया तो आपको पता होना चाहिए इन चीजों का कि power के रूप में ऐसे आपको number दे दे और कैदे बताओ इनका hcf क्या है lcm क्या है तो हम दोनों बहुत आसानी से निकाल सकते हैं अब यह देखो यह ऐसे ऐसे question conceptual question होते हैं example लेके आप किनी भी चीजों को प्रूव कर सकते हैं मैं सारी चीज़े आपको शिखाता हूँ आज the product of a non-zero rational and irrational number is यानि कि कहता है एक कोई rational number है जो 0 नहीं है ठीक है और एक irrational number है दोनों की product क्या होगी आप अपनी मर्जी से ना कोई भी मान लो let कर लो जो rational number है ना यहाँ पे उसको कुछ भी मान लो लेकिन 0 नहीं मानना क्योंकि इसने question में दे रखा है non-0 है तो मैं rational number को क्या मान लेता हूँ one क्योंकि one भी एक rational number है मैंने आपको बता रखा है number system में अब बात आती है irrational number की irrational number मैं अपनी मर्ची से कुछ भी मान सकता हूँ तो मैं इसको root 2 मान लेता हूँ अब आप मेरे को बता दो इनकी जो product होगी वो क्या होगी आप को होगा जी one into में root 2 root 2 होगी और स्टाइबर को इसे चब्घ्रा क्या होखें हны तो इसका उनसर के आज है को पना आप समझोगे कि क्या चलो ओल्वेज रेस्नल वाला तो पिसीं गलत होगा क्योंकि ओल्वेज रेशनल कैसे महो क्डिया हो सकती है जब यही नवर इसनल आया थिक आटन तो हो सकती आपके मूं में बस एक चीज और आ सकती है कि rational और irrational क्या ऐसा तो नहीं है कि दोनों में से कोई हो कई बार rational हो जाए कई बार irrational हो जाए मैं कहता हूं ऐसा नहीं होगा एक rational नंबर और एक irrational नंबर दोनों की product कभी भी rational नहीं आ सकती वो सिरफ एक ही case में आती है जब rational नंबर क्या हो आपका zero हो ठीक है देखो आप मान लो rational को zero मान लो कोई rational नंबर है zero भी तो एक rational नंबर होता है न और irrational नंबर को आप कुछ भी मान लो root 5 मान लो तो आप मेरे को बताओ इनकी जो product होगी अब zero की multiply तो आप किसी से करोगे तो zero ही आएगा न और zero तो क्या होता है rational होता है यानि कि दो नंबर की product जिसमें एक rational हो एक irrational हो वो rational भी आ सकती है irrational भी आ सकती है कब जब आपको ये question में condition ना given हो कि जो rational नंबर है वो non zero है ठीक है तब तो कुछ भी आ सकती है लेकिन आपको question में given है कि non zero है rational नंबर तो तब product हमेशा क्या आएगी तो मैं ये बात आपको बताना चाहता हूं अगर ये non zero वाली condition ना होती न तो rational और irrational दोनों में से कुछ भी अंसर आ सकता है क्योंकि rational नंबर को हम zero अगर मान लेंगे तो दोनों की product क्या आजेगी जीरो आएगी और जीरो तो हमेशा क्या होता आपका rational होता है लेकिन आपको फिर तो ये always rational रहना चाहिए मैं कहता हूं नहीं always rational क्यों rational को सिरफ zero ही थोड़ी माननूंगा मैं rational को मैं two भी तो मान सकता हूं और irrational को मैंने root three माल दिया तो product कितने आएगी आपकी two root three आजेगी तो कहने का मतलब कुछ भी आ सकती है rational भी आ सकती है और irrational भी आ सकती है तो आप इन चीजों का हमेशा ध्यान रखना अब देखो ये दो कोशन मैंने लिए बहुत अच्छे कोशन है इसमें कहता है the least number that is divisible by all the numbers from one and ten both inclusive इसका मतलब ये है कहता है वो छोटे से छोटा number मेरे को बता दो जो one से लेके ten तक सभी number से divide हो जाए और one और ten भी इसमें शामिल है या तो one से भी divide हो two से भी हो three से four से five से six से seven से eight से nine से और ten से जो क्या हो सभी से divide हो आप सबसे पहले क्या देखा करो आपको divisibility test आने चीए इसके लिए divisibility rules कुछ मैं बता देता हूँ आपको divisibility rules के बारे में क्योंकि जिस बच्चे को ये rules पता होगा वो तुरंत इसका answer बता दे जो unit digit होते हैं उसका unit digit मतलब last का digit वो क्या होना चाहिए आपका even number होना चाहिए मतलब की 0 हो सकता है 24 हो सकता है इन में से कुछ भी हो गया तो आपका even होगा three से कब divide होता है बता हो three से कोई नंबर तब divide होता है जब उस नंबर के सारे digits को हम add कर दें sum of digits is divisible by 3 समझ लेए आप जैसे मान लो यह है नंबर 2 और 5 कितना होता है 7 7 और 2 कितना होता है 9 9 प्लस 0 कितना होता है 9 इसका sum of digit कितना हो गया 9 वो तो 3 से डिवाइड होता है तो यह पूरा नंबर भी 3 से डिवाइड होगा ऐसे चेक करने का तरिका होता है ठीक है लास्ट के दो डिजिट 4 से डिवाइड होंगे तो वो पूरा नंबर भी 4 से डिवाइड होगा जैसे यह नंबर है देखो लास्ट के दो डिजिट कितने आपके 20 20 क्या 4 से डिवाइड होता है आपको बिल्कुल होता है तो इसका मतलब यह नंबर भी क्या होगा पूरा का पू दो से भी हो और थी से भी हो तू से कोई number divide होगा तो भी हम पर चुके हैं थ्रीका भी हम पर चुके हैं ठीक है 7 का आपके 10th class के बच्चे के level के हिसाब से बहुत बड़ा हो जायगा rule इस दिए 7 का divisibility test आप मत सिक्कों आप एक नंबर को सिधा 7 से डिवाइड ही करके देख लेना अगर वो होता है डिवाइड तो 7 से डिवाइड कहलाएगा अदर्वाइज नहीं कहलाएगा ठीक है एट का divisibility rule क्या होता है देखो तू का divisibility rule होता है कि last का digit 2 से divide होना चीए 4 में last के 2 digit होने चीए 8 में क्या होगा last के 3 digit होने चीए अगर last के 3 digit last 3 digits last 3 digits are divisible by 8 अगर किसी नंबर के सिरफ last last के 3 digit आप देख लो वो 8 से divide होते है न तो वो पूरा नमबर भी क्या होगा 8 से डिवाइड होगा otherwise नहीं अब देखो जैसे यही नमबर है last के 3 डिजिट है कितने 520 देखना क्या यह 8 से डिवाइड होता है 8 6 जा 48 बचके 4 8 5 जा होता है यह तो पूरा नमबर भी 8 से डिवाइड आपका होगा ठीक है 9 से डिविजिबल्टी रूल क्या होता है जैसे 3 का डिविजिबल्टी रूल क्या होता है बताओ sum of digit अगर 3 से divide होता है तो वो पूरा नंबर भी 3 से divide होगा ऐसे 9 में होता है अगर sum of digits अगर sum of digits divide होता है किसे 9 से तो वो पूरा नंबर भी 9 से divide होगा और 10 का divisibility rule तो सबको पता है last का unit digit होता है अपना वो क्या होना चाहिए आपका 0 होना चाहिए ठीक है तो मैंने आपको ये कुछ divisibility rule बता दिये जो आपकी बहुत help करेंगे अब आपको ये देखना है कि ऐसा कौन सा number है चोटे से चोटा जो 1 से लेके 10 तक सभी number से divide होए बताओ 10 answer कैसे हो सकता है ये तो 7 से divide नहीं होता 100 भी 7 से divide नहीं होता तो इसको भी काट दो अब आती है बात 504 या 2520 के बारे में देखो ये number 2 से divide होता है सब कहा देंगे होता है 3 से divide होता है sum of digits कितना है बताओ 5 और 4 कितना होगा 9 यानी 3 से divide होता है अचा 3 से भी हो रहा है और ये 9 से भी हो रहा है क्योंकि sum of digits 9 से भी होता है फिर बात आती है किस से 4 से अच्छा यह देखो यह 5 से डिवाइड नियों रहा 5 में तो क्या होता है लास्ट का डिजिट या 0 और या फिर 5 यह देखो नियों रहा 5 से डिवाइड मतलब यह अंसर गलत हो गया तो हमारा सई ओप्षिन क्या होगा 2520 यह 2520 ऐसा नंबर है जो सभी से डिवाइड हो जाएगा एक से लेके 10 तक में ठीक है आप सिद्धा ही 5 का डिविजिबिल्टी रूल देखो लास्ट का डिजिट 0 या 5 होना जरूरी है इसमें तो नहीं है तो इसका मतलब यह नंबर 5 से डिवाइड नहीं होगा आपका अंसर क्या आजएगा डिव अप्शन आजएगा तो मैंने आपको डिटेल के अंदर सारी चीज़े बता दी कि कैसे आप इसको चेक करोगे ठीक है यह तो अब सीखने के लिए है एक्जाम में तो यह सारी बाते हैं आपके दिमाग में होनी चाहिए ताकि आप तुरंट अप्लाई कर दो और कोशन का अंसर बता दो अब यह देखो इसमें यह कहता है दलीस्ट नंबर मतलब छोटे से छोटा नंबर बताओ जो डिवीजिबल वाई हो ओल द नंबर्स फ्रों वन टू एट बोथ इंक्लिजिब मतलब पिछला कोशन में क्या था एक से लेके 10 तक य Net 4.1 से भी होता है टू से भी और मियुआ होता है टीफ लोड कर लो बात हो Deshalb से लिख orAL से में थाइण Эом 충 जो से लुड मेन आए अ नेाइन नहीं होता हैu बताँत को पसे लिए इसकी और जाए अब वियो बताओ मेर फ एक और मतलब दीजिब हो सकता नहीं हो सकता यह 2520 जो नमबर था इसलिए बार हमने चेक किया था यह तो एक से लेके 10 तक से सभी से डिवाइड होता है तो मतलब एक से लेके 8 तक तो डिवाइड हो गाई होगा लेकिन क्या पता 420 हो जाए हमें तो smallest चाहिए न लीश्ट चाहिए तो 420 को चेक करें से यहोसकता क्योंकि sorry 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 यह 9 से तो हमें चेक ही नहीं तो चेक नहीं करनाहorts के न मैं इसनर को 9 से चब्लव मुआ है तो आप देखो 7 से करता है बिल्कुल वेस्फूर से आपड़ेगा अब द चल्श 국 Smash Ab Mediter से भी होता है और यह 8 से नहीं होता 420 को आप 8 से डिवाइड करो 850 40 रिमेंडर बसके 2 अब बताओ 20 तो 8 से डिवाइड नहीं होता तो इसका मतलब अपना अंसर कितना आएगा 840 ठीक है तो मैं पहले बए 9 से इसको चेक करके था लेकिन 9 से तो हमार को करना ही नहीं है हमार को तो एक से आठ तक करना है तो हमारा अंसर आजएगा 840 अब देखो ऐसे ऐसे कोशन हम कर चुके हैं काफी फर्स्ट लेक्सर में यह कहता है राइट डिनोमिनेटर ओफ दिस रैश्नल लंबर इन दा फोर्म ओफ टू की पावर एम इंटू फाइव की पावर एम यानकी इसके दिनोमिनेटर को आपको टू और फाइव की पावर्स के रूप में लिखना है तो क्या से लिखोगे देखो फाइव थाउजन का सबको पता है क्या होता है यह देखो फाइव इन टू थाउजन होता है एक तो या तफिर इसको फाइव से क्या कर लो दिवाइड कर लो फिर से कर लो अब 2 से कर लो 2 4 और यह 2 और कितना आएगा 2 यानि कि 5000 को हम क्या लिख सकते हैं बताओ 5 की पावर कितनी है 1 2 3 4 और 2 की पावर कितनी है 3 यह लिखती है हमने 5000 को तो यह जो decimal number है 257 divided by 5000 it can be written as 257 को तो 257 denominator को हम क्या लिख सकते हैं 5 की पावर 4 इंटो 2 की पावर 3 यह हमारा क्या आगया अंसर आगया ठीक है अब यह कहता है वेर MNN are non negative integer यह तो हमने कर दिया hence writes its decimal expansion without actual division कहता है बिना divide करें इसकी decimal expansion लिखो मैंने आपको previous lecture में क्या बताया था कि अगर decimal expansion terminating है तो मैं उस expansion को आसानी से लिख सकता हूँ देखो कैसे लिखोगे 257 upon 5 की पावर 4 और 2 की पावर 3 आप मेरे को बता दो किसकी कमी है आपको होगे एक 2 की कमी है अगर 2 एक और आ जाए और एक उपर कर दो तो बात बन जेगी देखो उपर कितना आएक आपका 14 और यह 514 और निच्छे देखो 5 की पावर भी कितनी होगी 4 और 2 की पावर भी कितनी होगी 4 तो अंसर निच्छे कितना आएक बताओ एक 5 और एक 2 मिलके 10 मनाता है तो यह दो 4 पावर है तो मतलब कितने हो जागे 4-0 होगी अब इसकी decimal expansion कितनी होगी 0.0514 तो अगर आपसे decimal expansion पूछ ले तो आप किसी भी terminating decimal expansion को निकाल सकते हो बहुत आसानी से ठीक है यह चीज़े सारी मैं आपको previous lecture में बता चुका हूँ अब यह देखो क्या कहता है sum of a rational and irrational number एक rational number है और एक irrational number है उनका sum क्या होगा देखो आप कोई भी example मान लो rational number कितना है मान लो 2 irrational number को क्या मान लो आप root 3 इन दोनों का sum बताना मेरे को यह क्या है irrational है यह हमेशा ही क्या हैगा irrational आएगा rational कभी आई नहीं सकता ऐका तो हमेशा क्या हैगा आपका irrational आएगा इसमें क्या कहता दिखो the product of irrational and irrational number यह मैंने आपको अभी बताया था इस ही lecture के अंदर कि कोई condition नहीं है कि product rational और irrational number की product क्या आएगी मैं आपको दो एक्जेंपल देके बताता हूं एक को रैस्टनल मान लो आप एक को इडेस्टनल रैस्टनल आप कुछ भी मान लो मैंने क्या मान दिया जीरो मान दिया ठीक है जीरो रैस्टनल होता है इरेस्टनल मान लो मैंने मान दिया रूट टू इनकी प्रोड ख़ी मान लिया और इस स्टनों को मैंने क्या में रूट 5 मान लिया तो बताना प्रोडोंच अधिने धिश्री आई य Somehow कि या आथना होगी याने की प्रडुक्ट आपकी लेस्टन भी हो सकती है और इसनल भी हो सकते है तो रह रह दर्सनल देस्टनल पोट of the above तो आपका option क्या होगा सी लेकिन अगर पेपर में ये condition दे देता कि जो ये रैशनल नमबर है ये 0 नहीं हो सकता नोन जीरो होगा तब product क्या होगी आपकी हमेशा irrational होगी वो question हम कर चुके है ठीक है तो अच्छा question होता है ये कि rational के ऊपर कोई condition नहीं given तो इसका मतलब आप उसको जीरो लोगे तो product जीरो आएगी और नोन जीरो लोगे तो हमेशा क्या हैगी इद रैशनल नमबर आएगी तो मैंने ये आपको प्रूव करके दिखा दिया सब चीजे अब यह देखो यह बहुत आसान question है कहता है इसकी decimal expansion कितने places के बाद terminate होगी पहले lecture में हमने सारी चीजे discuss किये यह number क्या है 47 upon 2 की power 3 into 5 की power 2 मैंने क्या बताया था अगर आपको सिरफ यह देखना हो कि कितनी places के बाद यह decimal terminate हो जाएगी तो जो 2 और 5 में से जो highest power है कितनी 3 तीन places के बाद यह क्या होगी आपकी terminate होगी समझगे तो ब सहानी बताने के जुरूरत ही नहीं आपको इनका HCF आप मेरे को बता दो क्या कोई ऐसा number है क्या जो इन तिनों को divide करता है आप कहता है कोई number नहीं है तो जिनका कोई भी common factor नहीं होता उनका HCF कितना होता है वह आप 25 को लो ही मत 8 और 9 को ही देख लो 8 और 9 का HCF कितना होता है 1 तो बाकी 25 को include करोगे तब भी तो क्या आएगा वन ही आएगा आएगा इसमें देखो क्या करता है एक terminating decimal number जो decimal number terminate हो जाए तो वो क्या होता है आपका rational number होता है क्योंकि rational number के आपकी definition क्या होती है rational number की definition होती है कि वो क्या होगा आपका या तो terminating होगा मतलब कि decimal क्या हो से माल लो 10 को आप 3 से डिवाइड करो देखना 3 3 जा कितना आगा नाइन रिमेंडर बच किया 1 यहां पर पॉइंट लगा दिया यहां 0 30 3 3 जा कितना आएगा 9 अब मिर को बता दो क्या यह कभी खतम होएगा क्या आप को सकता है 2.98 9898 हो सकता है यह 9 8 repeat हो जाए इसको हम क्या दिखते हैं फिर 2.98 का फार हो सकता है तिन-इन के बाद जिजित रिपीट हो जाए तो उसका कोई मतलब नहीं है लेकिन देसिमल नंबर terminate हो जाएगा वो तो हमेशा क्या होगा आपका rational होगा ठीक है अब यह देखो smallest composite number यह तो composite number की definition आज ही मैंने आपको पता ही है smallest composite number कितना होता आपका 4 होता है और smallest prime number पूछ ले तो कितना होता है वो 2 होता है तो एक ही question से आप में ध्यान रखा करो कि smallest prime number भी question पूछा जा सकता ह है एक नहीं answer देना दो होता है ठीक है पाई इज अब यह बच्चे 10th class के बच्चों ने यह चीज पड़ी नहीं होती पाई पाई का मतलब तो सबको पता है 22 by 7 होता है ठीक है और एक इसकी approximate value हम क्या लिखते हैं 3.14 लेकिन मैं कहता हूँ यह इसकी exact value नहीं होती यह दोनों क इसकी exact value calculate नहीं कर पाया है क्योंकि यह decimal के बाद खतम होती नहीं होती नहीं होती नहीं है तो पाई हमेशा क्या होगा इस बात को इसमें देखो क्या कहता है the product of three conjugative integers each individual y conjugative integers तीन conjugative integers की product कहता है किस से divide होएगी जब भी कभी ऐसा question आए कि तीन conjugative integer तो starting का integer आप क्या लिया गरो one लिया गरो conjugative का मतलब फिर क्या होगा फिर एक two होगा एक कितना होगा three इनकी product कितनी हागी बताओ मेरे को six हागी six हमेशा किस से divide होएगी six से तो divide होएगी होएगी ठीक है हमेशा किस से divide होएगी six से अब आप कहोगी जी पहले आपने one ही क्यों लिया आप और भी तो ले सकते हो मैं कहता हूं बिल्कुल ले सकते हो आप पहले two ले सकते हो two से अगला integer कौन सा होगा three इस से अगला कौन सा होगा four इन तिनों की multiply करना वो हमेशा 6 से divide होगी ही होगी पका होगी ठीक है इसी तरह से आपका होगी पेपर में तीन की जिगत चार पूछ ले अगर मालो चार कंजूगेटिव integers पूछ ले तो उनकी product हमेशा किस से divide होगी मैं कहता हूं एक से start कर दो आप ठीक है इस से अगला number 2 इस से अगला 3 इस से 24 तो यह कितना होगा 24 तो मैं कहता हूं चार कंजूगेटिव integers की product जो हना वो हमेशा divide होगी which is always divisible by 24 अगर आप से पूछ ले 5 कंजूगेटिव integer की product किस से divide होगी तो 1 2 3 4 और 5 यह कितना होता आपका 120 तो वो हमेशा 120 से क्या होगी divide होगी तो इंच जोब आप ध्यान रखना तीन की पुचिए तो पहले तीन नंबर ले लो natural नंबर वो product हमेशा 6 से divide होगी 4 से पुचिए तो पहले 4 नंबर की multiply कर दो 5 से पुचिए पहले 5 की 6 से पुचिए पहले 6 की यह concept होता है ठीक है तो आप कोई भी question आज के बाद ऐसा solve कर पाओगे अब यह देखो यह बिल्कु आपको क्या मान लेता हूँ ए मान लेता हूँ आपको second number बताना है यानि की बताना है आपको बताओ क्या formula होता है आपको आपको यह बताना है आपका formula होता है एंटू बी इक्वल टू एच्छिफ इंटू एल शिम तो ए कितना बताओ आप 27 भी आपको निकालना है एच्छि कितना आजेगा 153 और यही इस question का क्या answer है तो इस concept के उपर best question तो paper में पुछे ही पुछे जाएंगे कोई निरोख सकता है इसको अब यह देखो क्या क्या क्याता है the least positive integer which is divisible by 20 and 24 जो छोटे से छोटा number जो इन से दोनों से divide हो जे वो क्या होता है इनका LCM तो होता है और 20 और 24 का LCM तो अब सभी निकालना जानते हो निकाल लेना कितना आजेगा इनका LCM 120 आएगा तो 120 इस question का क्या हो जेगा अब यह देखो यह कहता है the decimal expansion जो यह decimal expansion न यह कैसी है terminating है non-terminating है तो मैंने आपको क्या बताया जब भी किसी decimal expansion के बारे में आपसे पूछे कि वो terminating है या non-terminating है सबसे पहले उसको lowest term में convert करना होता है कि कोई common factor cancel होता है तो उसको करो तो देखो यह मैंने अभी बताया था 7 से cancel होगा 7 6 जा और 7 3 जा हो गया अब निच्चे क्या बच गया मेरे को बता दो यह तो बच गया यह क्या बच गया 5 और 2 और 5 बच गया तो इसका मतलब यह decimal expansion क्या होगी आपकी terminating होगी यह क्या होगी terminating अच्छा अब यह भी बता दो मेरे को अगर terminating होगी तो कितने place के बाद होगी आप को जी 5 की power 3 है और 2 की power 2 है और दोनों मेंसे जो highest होती होगी है terminating and it will terminate यह खतम हो जाएगी मतलब की it will terminate after 3 places ठीक है तीन places के बाद होगी तो अब देख लो कौन सा option आपका सही है एक terminating decimal expansion होगी यह option सही है non terminating तो होई नहीं सकती non terminating नहीं हो सकती terminating होगी after two places of decimal लेकिन मैंने कहा after three places of decimal है तो मतलब यह भी गलत हो हो यह पहला option आपका क्या है सही है यह कौन सी expansion होगी अपकी terminating decimal expansion अब यह question देखो क्या कहता है बहुत आसान question है इसमें कहता है pair of natural numbers whose least common multiple least common multiple मतलब LCM कहता है LCM जिन दो number 78 हो and greatest common divisor मतलब GCD और GCD को क्या बोलते है हम HCF ही बोलते हैं HCF कितना हो 13 हो आपको कहता है ऐसे नंबर बताओ जिनकी LCM 78 हो और HCF 73 हो मैंने आपको क्या बताया था कि दो number की जो product होगी न वो इनके HCF और LCM के equal होगी मतलब कि 78 into 13 के equal आनी चीए तो आप देखो क्या यह pair हो सकता है क्या आपको होगे जी इन दोनों number की product अगर आप 58 की 13 से multiply करोगे तो क्या वो 78 into 13 आ जाएगी क्या मैं कहता हूं 13 तो है इसमें तो यह 78 और यह 58 तो कैसे आ जाएगी मतलब यह option तो वैसे reject हो गया फिर इन दोनों की multiply देख लो एक एक की चेक कर लो आप सिरफ ठीक है 68 और 23 की multiply क्या 78 और 13 आ सकती है मैं करता हूं कभी भी नहीं आ सकती क्योंकि 23 क्या होता है एक prime number होता है ठीक है और इसके अंदर 23 मोजूद है नहीं तो इसका मतलब यह इसकी 18 और 73 देखना 18 और 73 क्या इसकी multiply 78 और 13 आ सकती है मैं करता हूं कभी भी नहीं आएगी क्योंकि 73 एक क्या होता है आपको चेक करने हो कि 78 और 13 के equal आएगी या नहीं आएगी तो आपको multiply करने की जुरूत नहीं है आपको सिरफ यह चेक करना है कि यह दोनों product equal है या नहीं है आप मिरको बता दो अगर मैं कहूं कि 2 इंटू 3 की multiply क्या 3 इंटू 2 के equal है या नहीं है तो आपको मालनों पता नह आप बिल्कुल छोटे बच्चे हो आपको नहीं पता इसकी multiply कितनी होती है बताओ 2 इंटू 3 और इसकी multiply 3 इंटू 2 आप दोनों को आपस में जब divide करोगे तो कटके answer कितना आएगा 1 आएगा यानि कि 2 product आपस में equal है या नहीं है आप यह देख लो कि दोनों को आपस में divide करन करने पर क्या answer 1 आता है क्या आपको जी यह 2 पे कटेगा 39 और 39 39 से कितना आगया 1 इसका मतलब यह दो प्रोड़क्ट आपस में equal है तो इसका option कौन सा हो जेगा अपना D होएगा ठीक है तो यह बहुत अच्छा मैंने आपको rule बताया कि 2 product equal है या नहीं है उसके लिए आपको यह चेक करने की जुरूरत नहीं है कि multiply करो दोनों की आप दोनों के आपस में division कर लो और factor cancel कर दो अगर सारे के सारे factor cancel हो जाते हैं last में one बचे तो इसका मतलब वो दोनों product क्या होगी आपस में equal होगी तो यानि कि जो दो natural number है जिनका HCF और LCM आपको given है वो यह pair भी हो सकता ह है और वो इनका pair भी हो सकता है तो दोनों का HCF और LCM आपको कितना है 78 and 13 है ठीक है तो यह आपके question का answer है अब देखो यह बहुत आसान question है the decimal expansion of the rational number this will terminate after कितने places के बाद terminate होगी ऐसा question हमने कल बिल्कुल यह question किया है चार place के बाद क्या हो जाएगी तर्मिनेट हो जाएगी अब यह देखो यह भी कहता है यह decimal expansion terminating है non-terminating है कैसी आपको बतानी है आप देख लो लिख लो इसको 129 upon में 2 की power 2 into 5 की power 7 into 7 की power 5 बस आप यह बता दो मेरे को यह जो 7 है क्या यह उपर वाड़े number से cancel हो जाएगा क्य मैं कहता हूँ उपर वाड़ा number तो एक बार भी cancel नहीं होता 7 से तो यानि कि यह decimal expansion हमेशा ही क्या होगी non-terminating जो कि denominator में 2 और 5 के अलावा अगर कुछ भी आ गया ना और वो cancel नहीं होता उपर से तो वो decimal expansion हमेशा क्या होगी अपकी non-terminating होगी ठीक है non-terminating और यह कहता है third option में non-repeating नहीं ऐसा नहीं होगा यह terminate नहीं होगी लेकिन repeat होगी आप कहोगी कि मैं कैसे बता सकता हूँ कि terminate नहीं होगी लेकिन repeat होगी मैं कहता हूँ ये जो number है ना ये एक rational number है ये number क्या है अपका rational number है ये वला और rational number कभी भी ऐसा नहीं होता कि non-terminating भी हो और non-repeating भी हो ये होता है irrational number की definition ठीक है तो ये तो rational है ये तो number क्या है अपका rational है तो rational number अगर terminate नहीं हो रहा तो उसकी decimal expansion repeat पका होगी 100% होगी ठीक है इसका answer क्या यह देखो क्या कहता है इसमें the sum of two irrational numbers is always देखो दो irrational number का sum हमेशा क्या होता है वो rational भी हो सकता है वो irrational भी हो सकता है मैं आपको example देखता हूँ मानलो एक irrational number आप मानलो root 2 एक को मानलो आप root 3 दोनों का जो sum होगा वो कितना होगा root 2 plus में root 3 और यह तो क्या है आपका irrational है तो आप कह दोगे कि दो irrational number का sum हमेशा irrational आएगा लेकिन वो गलत हो जाएगा मैं आपको कहता हूँ एक irrational number को minus root 2 मानलो minus का root 2 भी तो irrational number है ना और एक को root 2 मानलो अब इन दोनों का sum बताना मेरे को minus root 2 और plus root 2 यह तो कटके कितना आएगा 0 क्या 0 irrational है क्या मैं कहता हूँ बिल्कुल भी नहीं यह तो rational है तो यानिकि अगर 2 irrational number हो और दोनों को आप add करो तो जरूरी नहीं है कि उनका sum हमेशा irrational आएगा rational भी आसकता है और irrational भी आसकता है यह बात मैंने आपको प्रूब करके बता रही ठीक है क्योंकि एक root 2 ले लो और दूसरा minus root 2 ले लो दोनों को जोड़ो को तो क्या हो जाएगा आपका answer 0 आजाएगा और 0 तो क्या एक rational number है यह कहता है इसमें से which of the following is not irrational इन में से कौन सा irrational नहीं है आपको यह बताना है देखो पहला तो irrational है 2 minus root 3 को अगर आप 2 से divide कर भी दोगे तो क्या होगा यह तो irrational आएगा यह तो क्या है irrational लेकिन आपसे पुछा है क्या irrational नहीं है इसको 2 से divide करोगे irrational आएगा इसको divide करोगे या इसको करोगे देखो यह last वाड़ा देख लो 2 root 7 upon me 7 मिरे को बताओ यह root 7 है यह 7 है तो यह root 7 तो कभी खतम ही होई नहीं सकता यह तो क्या है आपका irrational है एक यह option बच गया कौन साब का यह अब यह थोड़ा solve करके देखें क्या क्या इसको solve करके देखा जाए कि यह rational कैसे है हम चेक कर लेते हैं यह rational कैसे है देखो उपर क्या करो इसकी आपसे पुछा है कि क्या not irrational मतलब कि क्या नाची है उसका अंसर rational यह तो जो है rational नहीं है तो इसकी अगर आप वो करोगे rationalization भी करोगे 2 माइनस root 3 upon 2 माइनस root 3 उपर प्रफेक्ट स्केर बनेगा a माइनस b का whole square a square plus b square minus 2 into a b नहीं यह भी क्या होगा आपका irrational होगा निच्छे a minus b यह निकि 2 minus 3 यह नंबर क्या बचेगा आपका irrational बचेगा तो यह जो option है ना यह सारी आपको क्या देर रखे गलत देर रखे ठीक है यह यहाँ पर यह नंबर भी irrational है यह भी irrational है यह भी irrational है और यह भी क्या है आपका irrational है तो यह question क्या है आपका wrong है क्योंकि different different websites के पर question होते हैं कई teachers question ले लेते हैं ठीक है typing mistake हो जाती है तो यह तो सारे ही number क्या है आपके irrational यह सारे number irrational है लेकिन आपसे पुछा है कौन सा इर्रैशनल नहीं है तो यह option सारे गलत है ठीक है अब इसमें देखो यह बिलकुल आसान question है the set this represent the set of यह जो set है यह किसको represent करता है बता हो यह कौन से number होते है whole numbers होते हैं सारे मैंने आपको बताया था whole numbers कहां से start होते हैं 0 से तो यह तो क्या आगया सिद्धा definition के उपर based question है इसमें देखो यह अच्छा question है इसमें कहता है there are 312, 260 and 156 students in class 10th, 11th and 12th तीन कलासों में इतने इतने बच्चे हैं और वो बस के अंदर बैठके जाएंगे तिनों कलास के बच्चे अब यह कहता है find the maximum number of students who can sit in a bus if each bus takes equal number of students यान की एक बस में maximum कितने बच्चे बैठ सकते हैं अगर हर एक बस number of students equal लेके जाएगी पहली बस अगर 20 बच्चे लेके जाएगी तो दूसरी भी 20 तीसरी भी 20 लेकिन इस question के अंदर एक चीज मिसिंग है आपको यह कहेगी कि एक बस में जो है ना एक बस में जो सभी students होंगे वो एक ही class के होंगे तो आपको maximum बताना है एक बस में कितने बच्चे बैठ सकते हैं तो जब भी maximum वरड़ आए ना तो आप क्या निकाल लेकरो इनका HCF निकाल लेकरो ठीक है एक बस में maximum कितने बच्चे आ सकते हैं इनका HCF आप कर दो चार से डिवाइड हो रहे है तीनों नमबर तो मैं चार से कर देता हूं सिद्धा ये साथ पे कटेगा और कितना बच गया तीन और ये आठ पे कट जाएगा ठीक है चार पे डिवाइड करोगे कितना आएगा आपका चार पैंसेट आजेगा और चार से करोगे तो ये कितना आएगा 49, 13 पे कट रहे हैं सारे नंबर, यह 6 बार और यह 5 बार और यह 3 बार, आगे कोई नहीं कटता, एच शिफ कितना आगे बताओ, मेरे को 4 इंटू 13, यानि कि 52, एक बस में ज्यादा स्जादा कितने बच्चे बैठ सकते हैं, 52 बच्चे बैठ सकते हैं, ठीक है, यह आप 2 की पावर 1 और 7 की पावर 2, तो देख लो कौन सा है, 2 की पावर 1 और 7 की पावर 2, यह आपका option हो जाएगा, यह देखो ऐसा question हम कर चुके, बिल्कुल सिम, दो positive integer है, M और N, दोनों को हम इस तरह से लिख सकते हैं, M की value यह है, N की value यह है, इनका क्या निकालना आपको, HCF, मैंने क्या बताया था, HCF कैसे आता है, इनकी जो minimum power होती है, जैसे दोनों में P देखो, यहाँ पे एक power है, यहाँ पे तीन है, minimum कितने है, एक, यहाँ क्यूंकि 3 power, यहाँ दो power, कम कौन सी है, 2, तो HCF कितना हैगा, अपका P into Q square, तो P into Q square अपका क्या हैगा, answer आजएगा, यह last question है, इस chapter का, इसमें कहता है, if the LCM of A and 18, A और 18 दो नंबर है, उनका LCM इतना है, HCF of A and 18 is this, मतलब देखो, दो नंबर है, A और 18, दो नंबर की हम product करेंगे, वो किसके equal आती है, उनके HCF और LCM की product के equal, HCF कितना है बताओ, 2, और LCM कितना है उनका, the LCM of A and 18 is 36, मत by 18, तो यह 2 पे कट रहा है, 2, 2 जा कितना है, 4, तो यानि कि A की value कितना है, 4 आईगी, और यही इस question का क्या है, answer है, तो यह धियर number के अंदर, जितने भी question बनते थे, MCQs की form में, सारे मैंने आपको concept समझा दिए, इस से बाहर आपका कोई भी paper के अंदर question नहीं पूछा जाए आज के लिए मैं इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं, कुछ रहे हैं, बाई बाई, take care